Hello guys, welcome to our channel where we explore the wonders of nature's remedies. इस video में एक ऐसे पौधे के बारे में बात करेंगे जो अक्सर आपको अपने आसपास रेयर ही दिखाई देता है। ये जंगली पौधा आपको कहीं भी झाड़ झंगाड़ में या गंदगी वाली जगहों पर ही अक्सर लगा हुआ दिखाई देगा। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एक medicinal plant arandi ke patton के बारे में, यानी कि castor leaves के बारे में। वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव होने वाला है और यूजफुल भी, तो वीडियो में एंड तक बने रहें। हो सकता है कि इस वीडियो के थ्रू आपकी कोई बड़ी सी समस्या दूर हो जाए। आयुर्वेद में इसका यूज बहुत पहले से होता आ रहा है। We invite you to join an informative journey to discover the extraordinary medicinal properties of these leaves and understand how they can effectively treat various ailments. Castor leaves को अधिकांशतः वेस्ट समझकर काट कर फेंक दिया जाता है, पर कुछ लोग ही इसकी खूबियों के बारे में जानते हैं। पुराने जमाने में हड्डी टूट जाने पर वैद्य भी इन पत्तियों को ही बांधकर हड्डियों तक को जोड़ दिया करते थे। हड्डी का टूटना या बाल आ जाना या फिर भयानक गुम चोट लग जाना, इन सब बीमारियों में, इन सब दिक्कतों में इन पत्तों को बांध लेने से ही आपकी जो है काफी हीलिंग हो जाती है। अनेकों health benefits इन पत्तों में होते हैं। From alleviating digestive disorders to boosting immunity and even addressing skin issues, castor leaves offer a natural and holistic approach to healing. इसके अलावा ये constipation, arthritis, acne और hair loss की प्रॉब्लम्स को भी ठीक करता है, जो कि scientifically proven. So don't let the power of castor leaves go to waste. Watch our full video and discover how to unlock their true potential for your health and well-being. अब मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि इसके पत्तों का कहाँ कहाँ पर आप यूज कर सकते हैं। तो ये पत्ते आप, जैसे कि आपको मैं पहले भी बता चुकी हूँ कि एंटीवायरल होते हैं और इनका, इसके पत्तों का रस निकालकर सरदर्द को सही करने में भी उसका यूज किया जाता है। पत्तों को पीसकर उसका कपड़े में से निकालकर उसका रस निकाल लिया जाता है और स-, माथे पर मल देने से सर का दर्द आपका ठीक हो जाएगा। अगर आपका कहीं पर कोई कट, कट गया है, कट लग गया है या फिर छिल गया है या फिर आपका हाथ जल गया है या पैर जल गया है, तो उस पर भी आपको इन्हें पत्तों का पेस्ट बनाकर लगा लेना है और इससे बहुत जल्दी हीलिंग हो जाती है।
मलेरिया को सही करने में किस तरीके से इसका यूज किया जाता है, इसके बारे में मुझे खास जानकारी नहीं है, तो लेकिन इतना जरूर पता है कि कुछ जो आयुर्वेदिक वैद्य वगैरह होते हैं या डॉक्टर होते हैं वो इसका यूज इन सब चीजों में करते हैं। इसका यूज नाइट ब्लाइंडनेस को दूर करने में भी के ट्रीटमेंट में भी किया जाता है और पित्त जलन में भी इसका यूज किया जाता है। इसके तने का उपयोग जो होता है, जो होता है लोग कैंसर के ट्रीटमेंट में करते हैं, लेकिन वो किस तरह से करते हैं इस चीज के बारे में मुझे जानकारी नहीं है, इसलिए इसके पत्तों को कंज्यूम करने के की सलाह मैं आप लोगों को नहीं दूंगी। तो जो भी कुछ करना है आपको बाहर ही लगाना है, आपको अंदर एक भी पत्ते को ना तो खाना है, ना ही चबाना है और ना ही इसके सीड्स को खाया जाता है, क्योंकि इसके सीड्स जो होते हैं वो टॉक्सिक होते हैं और पत्ते भी टॉक्सिक कहे जाते हैं। तो वो किस तरीके से लोगों का ट्रीटमेंट करते हैं डॉक्टर्स इसका, तो उसके बारे में मुझे जानकारी। अगर आप इसके सीड्स और पत्तों का सेवन करते हैं तो किसी आयुर्वेदिक डॉक्टर की सलाह पर ही करें। बालों के विकास के लिए इसके पत्तों का यूज नहीं होता, बल्कि इसके बीजों से निकले हुए ऑयल का यूज किया जाता है, जिसके, जिस भी जेंट्स के दाढ़ी या मूछ कम होते हैं या जिसके भी सिर पर बाल कम होते हैं तो वो कैस्टर ऑयल का यूज करते हुए आज से नहीं बल्कि बरसों से आ, सुना है मैंने ऐसा कि ऐसा होता है। हालांकि मैंने ऐसा एक्सपेरिमेंट घर पे नहीं किया है, जिस चीज का एक्सपेरिमेंट मैंने घर पे किया है आज मैं आप लोगों को वो करके दिखा देती हूँ। तो जैसे कि मेरे पैर में गुमचोट लग गई है और स्वेलिंग भी आ गई थी, तो मैंने इन पत्तों को मंगा लिया था और ये पत्ते बड़ी ही आसानी से नहीं मिलते हैं, इधर उधर से लाने पड़ते हैं, कहीं झाड़ जंगाड़ में मिलते हैं। तो ये पत्तों की आप पहचान कर लीजिए कि किस तरह के होते हैं पत्ते, इनका डिजाइन आप देख लीजिए, इस तरह के आपको मिलेंगे और कई बार इसमें फ्लावरिंग और फ्रूटिंग भी आपको नजर आएगी। तो सिर्फ आपको पत्ते ही लाने हैं, इसके फ्रूट्स या फ्लावर्स नहीं लाने हैं। तो पत्ते जितने बड़े साइज के होंगे उतना ही अच्छा है और इनको अच्छे तरीके से धो लेना है क्योंकि ये गंदगी पर उगते हैं। तो मैंने इन्हें बहुत अच्छे से वॉश कर लिया है और अब मैंने इनका पानी भी कपड़े से पोंछ दिया है जो एक्स्ट्रा पानी था। अब मैं आपको बताती हूँ कि इनका यूज आप किस तरीके से कर सकते हैं। सबसे पहले हमें इन्हें धोकर पोंछ लेना है और फिर हमें इसके उनके इनके ऊपर से लगा देना है थोड़ा सा ऑयल। ऑयल लगाना है हमें सरसों का। सरसों का ऑयल लगाकर हमें इस इन पत्तों के ऊपर अच्छे तरीके से फैला देना है और इसकी जो ये डंडियां लगी होती है इन्हें हटा देना है क्योंकि हमें इन्हें बांधना होगा अपने पैर पर, जैसे कि मेरे पैर में चोट लगी हुई है। तो ये मैंने ऑयल लगा दिया है, इस तरीके से पूरे पत्ते पर फैला दिया है और तीन चार पत्तों पर आपको इस तरीके से ऑयल को फैला देना है क्योंकि हमारा एक पत्ते से काम नहीं चलेगा, हमें कम से कम तीन चार पत्तों का इसके लिए यूज करना होगा। और किस तरीके से यूज करना है ये भी ध्यान से सुनने की बात है। तो अब हमें कर लेना है एक तवा गरम। तवे को आप उल्टी साइड से गरम करें जिससे कि आगे वाली साइड्स पर उसकी किसी भी तरह की स्मेल या गंदगी ना लगे। तो मैंने उल्टे तवे, उल्टी साइड से तवे को गर्म कर लिया है और गर्म करके मैं इसे अपने पैर पर बार बार लगाती रहूंगी।
थोड़ी देर बाद जब आप बार बार इसको गर्म करते हैं तो ये पत्ता जो है थोड़ा क्रिस्पी हो जाता है, तो आप दूसरा पत्ता यूज करें। तो मैं दो तीन पत्तों को बार बार ऐसे गर्म करती रहती हूँ और इसके ऊपर इस तरीके से इसकी सिकाई करनी है। जब आप पांच मिनट इस तरीके से पत्ते से पत्ते को बार बार तवे पर गर्म करके सिकाई कर चुके हों तो आपको लास्ट में दो पत्तों को फिर से गर्म करना है और उनको इसी तरीके से गर्म करके अपने पैर पर लगाना है। और फिर आपको लास्ट में करना क्या है, इन पत्तों को अच्छे तरीके से लगाकर इनको बांध लेना है आपको पट्टी से, जिससे कि उसका असर जो है आपकी जो पैर है या जहां पे भी आपको चोट लगी है, गुम चोट लगी है और स्वेलिंग जैसे मेरे पैर में आई हुई है, पता नहीं किस वजह से, तो लेकिन मैं इनका ही यूज करूंगी क्योंकि काफी टाइम से ये सही नहीं हो रहे थे। तो अब ये एक हफ्ते के अंदर अंदर ये पत्ते मेरे पैर को बिल्कुल सही कर देंगे। तो इस तरीके से आपको पट्टी से इन पत्तों को सॉफ्ट वालों को बांध लेना है, जो पत्ते क्रिस्पी हो गए हैं उन्हें हटा देना है। तो मैंने दो पत्ते जो मैंने लास्ट में गर्म किए थे अलग से, उन पत्तों को मैंने अपने पैर पर बांध दिया है और इस तरीके से बांधकर मैं रात भर सो। तो आज के लिए इतना ही। आई होप कि वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी। Don't forget to like, comment and subscribe to our channel for more valuable insights on natural remedies. Stay tuned and embrace the healing power of nature. Take care and bye-bye.